हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? आप सभी लोगों को मेरा प्यार भरा नमस्कार और मैं पेश आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने प्लेटफॉर्म testbook पर। तो जल्दी से फटाफट सेशन को ज्वाइन करें। मुझे बताएं एक बार इस दो ऑडियो वीडियो क्लियर और नॉट, क्या आपको ऑडियो वीडियो क्लियर है नहीं है? एक बार सारे बच्चे जल्दी से सेशन को ज्वाइन करेंगे, शेयर करेंगे जल्दी से फटाक से। हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? चलो भाई शुरू किया जाए। आगे बढ़ते हैं। तो good morning, good morning Romesh Singh, good morning Priya Dubey, Garima Dubey, good good morning, प्रणाम, तबीयत ठीक है मेरी अभी। And Priya Dubey good afternoon, Chirag नमस्कार। और आगे बढ़ते हैं, जैसा कि आपके सामने लिखा हुआ है, निश्चितता यह प्रक्रमते नानत वर्षति कर्मणा अवंध्य कालो वश्यात्मा सावे पंडित उच्यते। अर्थात वह बुद्धिमान है जो अपनी कोशिशों पर दृढ़ प्रतिबद्धता से शुरू करता है, काम पूरा होने तक ज़्यादा आराम नहीं करता है, समय बर्बाद नहीं करता है और अपने विचारों पर नियंत्रण भी रखता है। यानी कि आपको जब अपना काम शुरू करना है तो पूरी दृढ़ संकल्प के साथ शुरू करिए और जब तक आपका काम पूरा नहीं हो पाता है तब तक आप बिल्कुल आराम करने की मत सोचिए और लगे रहिए अपने लक्ष्य में। इसी से आपको सफलता मिलेगी। और अपनी इच्छाओं पर नियंत्रण रखें। यहाँ पर यहाँ पर एक चीज़ कहेगी, विचारों पर क्या रखना है, आपको नियंत्रण रखना है, यानी कि अपने मन को क्या रखना है, शांत रखना है, तभी आप पूरी स्टेबिलिटी के साथ आगे बढ़ पाएंगे। तो इसी के साथ बढ़ते हैं आगे की तरफ। और हमारा जो आपका जो क्लास मिलेगी, पीपीटी मिलेगी, वो आपको मिल जाएगी at the rate Amit sir testbook के नाम से आपका टेलीग्राम ग्रुप है, जहाँ पे आपको क्लास की पीपीटी पीडीएफ मिल जाएगी। ठीक है, आपको क्या हुआ, मुझे थोड़ा फीवर था, अभी भी है, देखते हैं आगे क्या होता है। फिर देखते हैं बेटा, सबला सवाल आता है पहला कि इनमें से किस हड़प्पा स्थल में यज्ञ वेदी यानी कि फायर अल्टर्स मिले हैं, जिसको अग्निवेदिकाएं भी कहते हैं। तो फायर अल्टर्स यानी कि इनको क्या कहा जाता है, इनको अग्निवेदिकाएं भी कहा जाता है। तो ये कहाँ पे मिले हैं? कालीबंगन में मिले हैं, हड़प्पा में, मोहनजोदड़ो में, या फिर यहाँ पे आप लोगों को राखीगढ़ी में किस जगह पर मिले हैं आप लोगों को अग्निवेदिकाएं यानी कि फायर अल्टर्स या इनको यज्ञवेदी भी कहते हैं। चलो भाई सेशन को शेयर कर दीजिए सारे बच्चे एक बार। क्लास अभी शेयर नहीं हुई है तो मैं क्लास को शेयर कर देता हूँ, आप लोग भी क्लास को शेयर कर दीजिए एक बार।
और आपको x minus one upon x क्या करोगे, अंदर में अंदर उसके अंदर बी स्क्वायर और माइनस
चलिए क्लास क्लास शेयर हो चुकी है आप लोगों की। तो आज आपका जो आंसर हो जाएगा इसका हो जाएगा कालीबंगन हो जाएगा। देखो आंसर तो वैसे इसका कालीबंगन होगा, क्योंकि अब देखो यहाँ पे एक सवाल आता है कि यार ये जो एक वेदी है यानी अग्निवेदिकाएं क्या हुआ करती थी, फायर एल्टर्स किसको कहते थे, सवाल कई बार लोगों के दिमाग में आता है। तो थोड़ा डिटेल देखते हैं यहाँ पर कि अगर धार्मिक प्रथाओं के अनुसार अगर बात करेंगे तो यहाँ पर होता क्या था कि यहाँ पर अगर बात करें किसकी बेटा, अग्निवेदिकाओं की, तो यहाँ पर जो धार्मिक संस्कारों के लिए जो गड्ढे बनाए जाते थे, गड्ढे इन द सेंस की गड्ढे खोदे जाते थे, गड्ढे खोदने के बाद उनमें अग्नि के लिए मतलब जो जगह बनाई जाती थी यज्ञ करने के लिए वो भी होता था, बलिदान भी यहाँ पर शामिल हुआ करता था, सेक्रीफाइस हुआ करते थे। उसके लिए जो गड्ढे गड्ढे होते थे जिनको बलि के गड्ढे भी कहते थे, जिनमें आग में प्रसाद चढ़ाया जाता था, मतलब पहले आग जलाई जाती थी, उसमें जो भी उनको बलि देनी होती थी वो चढ़ाई जाती थी, तो उसको हम लोग कहते हैं अग्निवेदिकाएँ। अग्निवेदिकाएँ आपको कहाँ कहाँ पे मिलेंगी? आपको लोथल में मिलती हैं और कालीबंगा में मिलती हैं, जो कि यहाँ पर यज्ञ की बात करती हैं यहाँ पर। और यहाँ पर कई जगह पर मट्टी के चबूतरे बनाकर भी यज्ञ किया जाता है और उनको भी यज्ञ वेदिकाओं के रूप में जाना जाता है। तो ये हो जाएंगे आप यज्ञ करने का गड्ढा हो जाएगा अग्नि वेदिकाएं, ठीक है। इसके साथ साथ में मोहनजोदड़ो के बारे में बता चुका हूँ आपको, माउंट ऑफ द डेड कहते हैं मोहनजोदड़ो, इसको मृतकों का टीला भी कहते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल आता है यहाँ से कि अठारह सौ सोलह सौ सत्तावन में किस मुगल राजकुमार ने उपनिषदों का फारसी में अनुवाद किया था? तो 1657 में एक हमारे मुगल राजकुमार हुआ करते थे, उन राजकुमारों ने उपनिषदों का फारसी में अनुवाद किया था। वो कौन हो जाएंगे यहाँ पर? मुराद मिर्जा, दारा शिकोह, सुल्तान लुत्फुल्लाह, या फिर यहाँ से हो जाएगा आपका कौन सा, ये शाह शुजा। किसने किया था फारसी में अनुवाद? तो वो हो जाएंगे दारा शिकोह, किसके? शाहजहां के बेटे हो जाएंगे, जिनका नाम है दारा शिकोह, जिनको बाद में मार भी दिया गया था, दारा शिकोह, ठीक है। अब यहाँ से बढ़ते हैं, दारा शिकोह की अगर बात करेंगे तो उन्होंने कुछ और अनुवाद देख लीजिए, जैसे कि अगर मुल्ला अब्दुल कादिर बदायूनी की बात करेंगे तो मुल्ला अब्दुल कादिर जो बदायूनी हुआ करते थे उन्होंने रामायण और आपका सिंहासन बत्तीसी, सिंहासन बत्तीसी और रामायण दोनों का ही फारसी में अनुवाद किया है। फैजी ने क्या किया है, पंचतंत्र का फारसी में अनुवाद किया है। और रजत रंगड़ी का जो अनुवाद किया है वो किया है मौलाना शाह मोहम्मद शाहबादी। याद रखेंगे रजत रंगड़ी का भी अनुवाद किया गया है किसके द्वारा, मौलाना शाह मोहम्मद शाहबादी के द्वारा। और इसके अलावा अबुल फजल ने आईन अकबरी और अकबरनामा की रचना भी करी है। तो ये उस समय के कुछ फेमस राइटर हैं यहाँ पर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल आता है यहाँ से कि the first Mughal emperor Babur came to India from. तो पहला मुगल सम्राट जो बाबर था वो भारत में आया था कहाँ से? सीरिया से आया था, यूनान से आया था, फरगना से आया था, या किस जगह से आया था? पहला यहाँ पर देखा जाए तो मुगल शासक कहाँ से आया था? सीरिया, यूनान, फरगना, या फिर यहाँ पे हो जाएगा फारस। तो ये बेटा कहाँ से आया था? सबको पता है, बच्चे बच्चों को पता है कि फरगना से आया था। ये फरगना से आया था। 1526 में इसने युद्ध किया था, पानीपत का पहला युद्ध किया था 1526 में, और किसको हराया था? इब्राहिम लोदी को इसने हराया था। तो लोदी को हराने के बाद गद्दी पर बैठा था 1526, पानीपत और लोदी, ठीक। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल क्या आता है? अगला क्वेश्चन कहता है किस गुप्त गुप्त शासक को भारत का नेपोलियन कहा जाता है? Which Gupta ruler is known as the Napoleon of India? किसको नेपोलियन ऑफ इंडिया के नाम से हम लोग जानते हैं? किस शासक को नेपोलियन ऑफ इंडिया भी कहा जाता है?
तो बहुत ही सिंपल सा सवाल है, समुद्रगुप्त को कहा जाता है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, समुद्रगुप्त को नेपोलियन ऑफ इंडिया भी कहते हैं, याद रखेंगे यहाँ पर। बढ़िया, यहाँ पर जो गुप्ता साम्राज्य था उसमें पहले तो श्री गुप्ता आएंगे। श्री गुप्ता जिन्होंने क्या करा, गुप्ता समाज की स्थापना करी, इन्होंने महाराज का टाइटल लिया, महाराज का। इसके अलावा आ जाएंगे इनके बेटे घटोत्कच आ जाएंगे। घटोत्कच ने जो टाइटल लिया वो किसका लिया, महाराज का टाइटल लिया, इन्होंने भी महाराज का टाइटल लिया। उसके अलावा फिर आ जाएंगे चंद्रगुप्त वन आ जाएंगे, और चंद्रगुप्त वन ने किसका टाइटल लिया यहाँ पर, उन्होंने विक्रमादित्य का टाइटल लिया, विक्रमादित्य। और सबसे ज़्यादा जो टाइटल मिले हैं वो किसको मिले हैं, इनके बेटे समुद्रगुप्त को। तो समुद्रगुप्त ने Napoleon of Bonaparte, Napoleon of India कहा जाता है। और इसके अलावा इनको विक्रमांक भी कहा जाता है, कविराज भी कहा जाता है, वीणा वादक भी कहा जाता है। उसके बाद आएंगे चंद्रगुप्त द्वितीय, ठीक है, चंद्रगुप्त द्वितीय, सॉरी, इन्होंने महाराजा धीराज का टाइटल लिया था चंद्रगुप्त वन ने, इन्होंने महाराजा धीराज का टाइटल लिया था। और जो चंद्रगुप्त द्वितीय हो जाएंगे इन्होंने ही विक्रमादित्य का टाइटल लिया था, तो इनने विक्रमादित्य का टाइटल लिया था। ऐसे करके आपको क्या करना है, याद करना है, ठीक है। चलो भाई आगे बढ़ते हैं, अगला आगे बढ़ेंगे अगले सवाल की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ से क्या आता है, नोट करेंगे कि प्लासी का युद्ध निम्नलिखित में से किन दो पक्षों के बीच में हुई थी। प्लासी की जो लड़ाई है वो किन दो पक्षों के बीच में हुई थी। मेरा हेयर को क्या हुआ, चलो, प्लासी का युद्ध निम्नलिखित में किन दो पक्षों के बीच में हुआ था। प्लासी यानी कि सत्रह सौ सत्तावन की बात की जा रही है, सेवनटीन फिफ्टी सेवन की बात की जा रही है, तो इसको बोलते हैं प्लासी का युद्ध बोलते हैं। और सत्रह सौ जो चौंसठ में हुआ था इसको क्या बोलेंगे, बक्सर का युद्ध बोलते हैं। किसको बोलेंगे, बक्सर का युद्ध कहते हैं। तो प्लासी की अगर बात करेंगे तो सिराजुद्दौला और किसके बीच में हुई थी, अंग्रेजों के बीच में हुई थी। किसके बीच में, सिराजुद्दौला और अंग्रेजों के बीच में हुई थी, ये भी याद रखेंगे। अगला सवाल, अगला आता है कि भू प्रशासन की रैयतवाड़ी प्रणाली में, भू प्रशासन की रैयतवाड़ी प्रणाली में इनमें से क्या था। In the Ryotwari system of the land administration is, ठीक है। चलो
आप अब या तो फॉर्मूले लिखवा दोगे तो मैं करूँ कितने फॉर्मूले रटते जाओगे यार।
क्या आंसर होगा बताइए जल्दी फटाक से। तो जमींदार took responsibility of the collecting taxes, कर संग्रह का दायित्व जमींदारों को था, कर चुकाने का दायित्व भूस्वामी का था, या फिर किसान ब्रिटिश औपनिवेशिक सरकार को भू राजस्व सीधे देते थे, या किसानों के स्वामित्व की भूमि पर कोई कर नहीं था। क्या था, रैयतवाड़ी व्यवस्था। तो रैयतवाड़ी व्यवस्था में बेटा क्या हुआ करता था, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी हुआ करती थी वो किसान ब्रिटिश औपनिवेशिक सरकार को राजस्व जो देते थे वो सीधे देते थे, बीच में कोई जमींदार वगैरह नहीं आता था। जमींदार जिसमें लेते थे वो जमींदारी व्यवस्था है बाबा। अनुपमा, संजना, नहीं अनुपमा, और कौन है, चिराग, और कौन है यहाँ पर ए वाला, बाबू, बेटा। जमींदार जब लेते थे उसको जमींदारी व्यवस्था कहते हैं, और जब रैयत बनाई गई थी, जब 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 किसान अपना डायरेक्टली देते थे तो उसको रैयतवाड़ी कहते हैं।
समझे कि नहीं ना समझे? एक महलबाड़ी हुआ करती थी, जब कई गांव मिला के एक महल बनाया जाता था तो वो सब इकट्ठे एक टैक्स देते थे, बीच में जमींदार नहीं होते थे, तो उनकी जिम्मेदारी खुद की होती थी कौन टैक्स भरेगा उसको, तो उसको बोलते थे महलवाड़ी बोलते थे। समझे बाबा? आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल। तो यहाँ पे देखेंगे राज-, भू राजस्व व्यवस्था की अगर बात करेंगे, रैयतवाड़ी सिस्टम की बात करते हैं, रैयतवाड़ी का जो कार्यान्वयन है वो किसके द्वारा किया गया था? थॉमस मुनरो, जो मद्रास के गवर्नर हुआ करते थे। यहाँ पर 1820 में इसको लाया गया था। इसके अंदर जो क्षेत्र आते थे वो आते थे मद्रास, बॉम्बे, असम और कुर्ग प्रांत। इन क्षेत्रों में रैयतवाड़ी लगी हुई थी। भुगतान किया जाने वाला जो कर हुआ करता था वो किसान सीधे सरकार को दिया करते थे। किसानों और काश्तकारों को ही भूमि का स्वामी माना जाता था। शुष्क भूमि में 50% कर देना पड़ता था और आर्द्र भूमि में 60% कर देना पड़ता था। मतलब अगर आप 100 क्विंटल उगा रहे हैं तो 100 क्विंटल में 60 क्विंटल जो है अंग्रेजों के पास चला जाएगा, आपके पास कितना बचेगा? सिर्फ 40 क्विंटल बचेगा ओनली। तो ये क्या हुआ करता, रैयतवाड़ी सिस्टम हुआ करता था। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं। फिर यहाँ पे आता है कि 1857 के विद्रोह के दौरान दिल्ली पर कब्जा करने वाला ब्रिटिश सैन्य अधिकारी कौन था? कौन था जो ब्रिटिश सैन्य अधिकारी जिसने दिल्ली पर कब्जा किया था? ह्यूज रॉस हुआ करता था, मेजर हडसन हुआ करता था, जॉन निकोलसन था, या फिर सर कॉलिन कैंपबेल थे। समझ गए रे बाबा, अरे बाबा बढ़िया। Hugh Rose, Major Hudson, John Nicholson and the Sir Colin. Session को शेयर करिए जल्दी से, कल वाले बच्चे अभी तक मुझे दिख नहीं रहे हैं, कहाँ गए सारे के सारे। ठीक, तो यहाँ से हो जाएगा बेटा, यहाँ से जॉन निकोलसन हो जाएंगे जिन्होंने क्या किया था, यहाँ पर अधिकारी थे जिन्होंने दिल्ली पर कब्जा किया था, जॉन निकोलसन, याद रखिएगा। ठीक है, कुछ अंग्रेज मारे भी गए थे, जैसे कि अगर देखा जाए तो यहाँ पर जब जॉन निकोलसन ने 1857 को दिल्ली पर कब्जा कर लिया था, कब्जा करने के बाद निकोलसन को लड़ाई में क्या लग गई थी, चोट लग गई थी, काफ़ी घाव लग गया था तलवार से, उसके कारण फिर आपको जॉन निकोलसन की मृत्यु हो जाती है। जॉन निकोलसन जो है वो मर जाते हैं इस लड़ाई के बाद में। उसके बाद मेजर हडसन जो है उसने दिल्ली में बहादुर शाह जो हुआ करते थे उनके जितने पुत्र थे उनको भी मार दिया था, और पुत्रों के जो पुत्र थे यानी कि जो पौत्र थे उनको उसने मार दिया था, और बहादुर शाह को भेज दिया था कहाँ पर, रंगून भेज दिया था इन सब की हत्या करने के बाद। कॉलिन कैंपबेल की बात करेंगे तो इसने क्या किया था, इसने लखनऊ और कानपुर पे कब्जा किया था, उसके बाद बरेली को भी इसने कब्जा किया था, तो तीन जगह पर कब्जा करने वाला था कॉलिन कैंपबेल। ह्यूज रोज की बात करेंगे तो ह्यूज रोज झांसी में विद्रोह को दबा दिया था और उसने 20 जून 1858 को ग्वालियर पर पूरा कब्जा कर लिया था, पूरे बुंदेलखंड वाले रीजन को उसने क्या किया था, नियंत्रित किया था। तो ये चारों के बारे में थोड़ी सी, थोड़ी सी बात यहाँ पे है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, 5 मिनट हैं हम तो बस सर, मतलब उसके बाद क्या कर रही हैं, चाय बनाने जा रही हैं कि खुद चाय पे बैठने जा रही हैं? ठीक है, क्लास के टाइम ही मतलब आ, आ, आते हैं बेटा, जब नौकरी नहीं लगेगी ना और पैसा जब जरूरत होगी तो कोई गेस्ट काम नहीं आता है। गेस्ट ज़्यादा ज़्यादा तुम्हारे लिए मिठाई के डिब्बा लेके आ जाएंगे, या बहुत ज़्यादा गेस्ट तुम्हारे लिए क्या लेके आ जाएंगे, जाते समय 100 रुपये दे के चले जाएंगे। कोई गेस्ट तुमको खाना नहीं खिलाएगा, कोई गेस्ट तुम्हारी ज़रूरतें पूरी नहीं करेगा। और जब सक्सेस नहीं होगा ना तो यही गेस्ट जो है ताना मारेंगे सबसे पहले।
सबसे पहले यही गेस्ट ताना मारेंगे, बेटा तुमने एक एग्जाम दिया था, क्या रहा उसका, हुआ नहीं। अभी तुमको पता है जब दो महीना पहले रिजल्ट आ चुका है और तुमको पता है हुआ होता, पता चल गया होता, तो कहा जले नमक छिड़क रहे हो? बेटा तुम तो तैयारी करने गए थे, दो साल से आइस की तैयारी कर रहे थे, ये हुआ क्यों नहीं, क्या हुआ? ऐसे पूछेंगे जैसे इनसे बड़ा हमदर्द जो है कोई नहीं है। और यही इनको फ़ोन कर दो भाई साहब कि एग्ज़ाम की फ़ीस देनी है और कोचिंग की फ़ीस देनी है और पंद्रह हज़ार रुपये डलवा दीजिए अकाउंट में, तो छाती पे सांप लौट जाएंगे, सही बता रहे हैं। तब कहेंगे अरे पैसे तो हैं ही नहीं हमारे पास में, तो ये भाई साहब कुछ काम नहीं आने वाले ही है, सच बता रहा हूँ ये। चलो आगे बढ़ते हैं। फिर आते हैं अठारह सौ चौदह में राम मोहन राय ने एक नए धार्मिक समाज की स्थापना की जिसमें किस सभा के रूप में जाना जाता था, और यहाँ पर देखेंगे जिसे बाद में ब्रह्म समाज के रूप में जाना जाने लगा, ठीक है, जाना जाने लगा। तो इसमें क्या हो जाएगा, इसमें बताएं जरा फटाक से। तो आत्मीय सभा हो जाएगा, आर्य समाज हो जाएगा, सिद्धि हो जाएगा, और फिर क्या हो जाएगा, जागृति हो जाएगा। और उसके बाद भी अगर मान लो दस हज़ार रुपये दे भी दिए तो बाद में यही बोलेंगे हमने दिए थे पैसे तुमको तभी तुम सफल हुए हो। ऐसा लगता है कि वही दस हज़ार रुपये में आपने तैयारी करी थी। तो राजा राममोहन राय ने एक नए धार्मिक समाज की स्थापना करी थी जिसको हम आत्मीय सभा के रूप में जानते हैं, अठारह सौ चौदह में करी थी। और राजा अभी राममोहन राय हुआ करते थे। राजा की जो उपाधि इनको दी है, राजा, राजा की उपाधि जो दी है किसने दी है, अकबर द्वितीय ने इनको उपाधि दी है। इसके साथ साथ में इन्होंने सती प्रथा का क्या कराया, अंत कराया। सती प्रथा का अंत हुआ था अठारह सौ तैंतीस में, eighteen, eighteen, eighteen twenty nine में हुआ था, विलियम बेंटिक के द्वारा यहाँ पे, अ, जो है एक्ट पास किया गया था सती प्रथा का अंत, ठीक है। इसके अलावा, इसके अलावा देखते हैं यहाँ पर क्या हो जाएगा थोड़ा सा। अच्छा ये थोड़ा सा बड़ा नहीं हो पाया, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, इसको मैं लगा रहा था, चलो कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर देखेंगे राम मोहन राय की तीन पत्रिकाएं भी थी, जिसको ब्रह्म, आप ब्राह्मणिकल पत्रिका अठारह सौ इक्कीस में प्रकाशित करी थी, बंगाली साप्ताहिक संवाद कौमुदी जो था अठारह सौ इक्कीस में करी थी, फारसी साप्ताहिक हुआ करता था मिरात उल अकबर, ये भी इन्होंने ही किया था, स्टार्ट किया था, राजा राममोहन राय ने स्टार्ट किया था, ठीक है। अगला सवाल, for how many days did Dandi march last? Dandi march कितने दिनों तक चला था? डांडी मार्च जो है कितने दिनों तक चला था? दस दिन, बीस दिन, चौबीस दिन या फिर तीस दिन? तो डांडी मार्च जो है कितने दिनों तक चला था, कितने दिनों तक चला था डांडी मार्च? डांडी यात्रा की गई थी गांधी जी को द्वारा, इसको नमक सत्याग्रह भी कहते हैं इसको। और ये जो की गई थी यहाँ पर दस दिन, बीस दिन, चौबीस दिन या फिर तीस दिन। और आंसर हो जाएगा यहाँ पे बेटा आपका चौबीस दिन हो जाएगा, ट्वेंटी फोर डेज के लिए यहाँ पर चला था। फिर आगे आते हैं कि किस अधिनियम ने केंद्र और प्रांतों के बीच में विधायी शक्तियों को विभाजित किया। तो which act divides legislative powers between the centre and the provinces? तो किस अधिनियम ने केंद्र और प्रांतों के बीच में विधायी शक्तियों को विभाजित किया? तो विधायी शक्तियों को विभाजित करने वाला कौन था? केंद्र और प्रांतों के बीच में जो आपकी तीन लिस्ट आई थी, जिसको आज हम सेंट्रल लिस्ट, यूनियन लिस्ट या फिर हम लोग स्टेट लिस्ट या फिर उसको कॉन्करेंट लिस्ट के नाम से जानते हैं, जिसमें शक्तियों का बंटवारा दिया गया है। तो वो आया था उन्नीस सौ पैंतीस में, नाइनटीन थर्टी फाइव के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट में आया था, जिसमें तीन सूचियों में शक्तियों को क्या किया गया था, विभाजित किया गया था। तो हो गए आपके इतिहास के दस सवाल। अब मुझे बताइए इतिहास के दस सवालों में से कितने क्वेश्चन आपके करेक्ट हैं? इतिहास के दस सवालों में से कितने क्वेश्चन आपके करेक्ट हैं ये बताना आप लोगों को।
Out of the ten questions how many questions are correct in the history, in the history. अभी एक पंद्रह पे सेशन है, आपको मैं कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक बता दूंगा जिससे आप हिस्ट्री में पूरा पूरा स्कोर कर सकते हैं। दस में से आठ हो रहे हैं, आठ आठ नौ नौ आठ तक जा रहे हैं। कोई है ऐसा आठ से नीचे वाला? टारगेट के नौ है एंड ठीक है, प्रिया के नौ है, रोमेश आठ है, और कौन है?
इतने में आपका काम बन जाएगा।
अनुपमा के आठ हैं। और क्या बताना है नीलू गुप्ता जी, कुछ पूछा आपने क्या? मैंने देखा नहीं, दोबारा पूछ दीजिए। टीना यादव जी गुड आफ्टरनून। आगे देखते हैं, गारो पहाड़ियाँ भारत के किस भाग में स्थित हैं? In which part of the India are the Garo hills located? तो गारो पहाड़ियाँ भारत के किस भाग में स्थित होंगी? उत्तर में है, उत्तर पूर्व में है, दक्षिण में है या फिर दक्षिण पश्चिम में है? तो भारत के इधर आपको जाओगे साइड में
Minus one upon x square दे रखा था और पूछ रहा था कि x cube minus one upon x.
तो इस वाले एरिया में आपको पड़ेगा, यहाँ पे गारो खासी जयंतियाँ पड़ेंगी। तो गारो खासी जयंती आपके किधर पड़ेंगी? नॉर्थ में है, नॉर्थ ईस्ट में है, साउथ में है, दक्षिण पूर्व में है, तो कहाँ पड़ेंगी? मेघालय यानी कि नॉर्थ ईस्ट पड़ेगा ये। तो आंसर हो जाएगा इसका नॉर्थ ईस्ट। वेरी गुड। अगला पॉइंट, पृथ्वी की गोलाकार आकृति के कारण एक सौ अस्सी डिग्री देशांतर को क्या नाम दिया गया है? तो एक सौ अस्सी डिग्री जो लॉन्गिट्यूड है, लॉन्गिट्यूड का मतलब होता है लंबा लंबा, लॉन्ग लॉन्ग, ये लॉन्गिट्यूड हो जाएगा। तो एक सौ अस्सी डिग्री लॉन्गिट्यूड को क्या नाम दिया गया है? ग्रीनविच लाइन बोलते हैं, इक्वेटर बोलते हैं, इंटरनेशनल डेट लाइन बोलते हैं, या फिर कैप्रिकॉर्न लाइन बोलते हैं। क्या उनसी लाइन बोलेंगे एक सौ अस्सी डिग्री लॉन्गिट्यूड को? ठीक है, यहाँ पर कई सारे बच्चे कंफ्यूजन हो जाते हैं। इक्वेटर जो होता है वो लेटीट्यूड होता है, लेटी लेटी लाइन, ये क्या है? लेटी हुई लाइन है, तो लेटी से क्या हो जाएगा? लेटीट्यूड हो जाएगा, तो उसको क्या बोलेंगे? लेटीट्यूड कहते हैं। तो ये तो होगा नहीं। अब बचती एक सौ अस्सी डिग्री, उसको क्या बोलेंगे? उसको बोलेंगे इंटरनेशनल डेट लाइन कहते हैं, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा हो जाएगी एक सौ अस्सी डिग्री। तो सी वाले क्या है, एकदम से सही आंसर दे रहे हैं, बहुत बढ़िया। पी के पाल, शिवानी साक्या, शिवाय क्रिएशन, काजल काजल, अनुपमा पांडे, प्रिया दुबे, रवि, अनुराग, तान्या एंड चिराग। बढ़िया। अगला सवाल देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा दुनिया का सबसे छोटा महासागर है? सबसे छोटा महासागर कौन सा हो जाएगा? ठीक है, सबसे छोटा महासागर इनमें से कौन सा होगा? प्रशांत महासागर तो सबसे बड़ा हो जाएगा, पैसिफिक तो सबसे बड़ा है। अब पूछा जा रहा है सबसे छोटा कौन सा होगा, तो सबसे छोटा आपको बताना है इनमें से कौन सा होगा? आर्कटिक महासागर। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। तो इनमें से कौन सा हो जाएगा आपका? आर्कटिक महासागर बात करेंगे तो आर्कटिक क्या हो जाएगा? सबसे छोटा हो जाएगा। सो डी आंसर क्या होगा इसका? राइट हो जाएगा। ठीक है भाई, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, सौरमंडल के किस ग्रह का रंग नीला हरा है? नीला हरा है, नीला नहीं है, नीला हरा है। किस ग्रह का रंग? बृहस्पति का, पृथ्वी का, शनि का या फिर अरुण का? किस ग्रह का रंग जो हो जाएगा वो नीला है। ठीक है, आंखों के अलावा भी रंग नीला हो सकता है, ग्रहों का होता है रंग नीला। ठीक है, आंखें भी हरी लाल होती हैं, हरी नीली होती हैं। ठीक है, चलो भाई, अच्छी लगती हैं देखने में।
नीली नीली आंखें। अबे यार अर्थ लगा रहे हो, अर्थ तो नीली है यार। यहाँ पे यूरेनस जो होगा वो कैसा हो जाएगा? नीला हरा है। अर्थ क्या है? सिर्फ नीली है भाई, अर्थ सिर्फ नीली है, एक कॉन्टेक्स्ट है, नीली हरी, नीली और हरी। ये किसकी है बेटा आपकी? लाइक एंजेलिना जोली, तो उसकी आंखें हैं नीली हरी टाइप की। लाइक ऐश्वर्या राय, तो वो तो नीली नीली आंखें हैं ना, ठीक है। तो उसको लिखेंगे बेटा क्या, इसमें से नीला हरा यानी कि यूरेनस हो जाएगा। वेरी गुड। अच्छा लाल कौन सा है? लाल हो जाएगा कौन सा? मंगल हो जाएगा। तो लाल ग्रह जो है वो मंगल है बेटा, ठीक है। अर्थ तो नीली है, नीली हरी कहाँ से दिख गई तुमको? ठीक, अगला सवाल देखते हैं, अगला क्वेश्चन, विक्टोरिया जलप्रपात अफ्रीका में किस नदी पर स्थित है? तो विक्टोरिया जलप्रपात की बात करेंगे, अफ्रीका में पड़ता है और किस नदी पर पड़ता है ये? ऑप्शन आपके सामने है कांगो, नील, जाम्बेजी और नाइजर। इनमें से कहाँ पे पड़ेगा ये, जिसका नाम है विक्टोरिया जलप्रपात? ठीक है, विक्टोरिया जलप्रपात आपका किस जगह पर पड़ेगा? कांगो नदी पर है, नील पे है, जाम्बेजी पे है या फिर नाइजर पे है? तो वो रिवर कौन सी हो जाएगी बेटा आपकी, कौन सी होगी जरा बताओ फटाक से। कांगो आंसर दे रहे हो, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। तो जितने भी कांगो वाले हैं वो गलत हैं। जाम्बेजी यहाँ पे क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा, जाम्बेजी नदी पर पड़ता है विक्टोरिया जलप्रपात। समझे बेटा, क्लियर है चीज? बढ़िया। जाम्बिया, एक जाम्बिया और जिम्बाब्वे की सीमा के बीच में पड़ता है, तो जाम्बिया एक जगह पड़ेगी, जाम्बिया और जिम्बाब्वे, जिम्बाब्वे के बीच में जो पड़ती है, तो उनके बीच में, उनके बीच में लाइन है, उसको बोलेंगे हम लोग क्या? हम लोग बोलेंगे जाम्बेजी। ठीक है, अगला सवाल फिर आते हैं कि भारत को निम्नलिखित में से, अच्छा पांच हो गए ज्योग्राफी के, बताइए ज्योग्राफी के पांच में से कितने क्वेश्चन आपके करेक्ट हो रहे हैं भूगोल में? भूगोल में पांच में से कितने करेक्ट हो रहे हैं बाबा? बाबा एंड बेबीज, आंसर दीजिए जल्दी। तो आंसर होगा इसका कौन सा? पांच में से कितने? चार हो रहे हैं, वेरी गुड। चार चार, पीके पाल के पांच, वेरी गुड। पीके पाल बहुत बढ़िया, वेरी गुड। पीके पाल के पांच है, टारगेट के पांच है, बहुत सुंदर। चलो आगे बढ़ते हैं, इकोनॉमी पे आते हैं, थोड़ा सा देखते हैं आर्थिक व्यवस्था में आपकी व्यवस्था कैसी हुई है। तो भारत को निम्नलिखित में से किस प्रकार की अर्थव्यवस्था माना जाता है? तो किस प्रकार की अर्थव्यवस्था यानी इकोनॉमी कहेंगे किसको? भारत को, इंडिया को। ये प्योर कमांड इकोनॉमी है, मिक्स इकोनॉमी है, ट्रेडिशनल इकोनॉमी है, या फिर प्योर मार्क्ड मार्केट इकोनॉमी है? कैसी इकोनॉमी हो जाएगी यहाँ पर अर्थव्यवस्था को माना जाता है? क्या भारत को निम्नलिखित में से किस प्रकार की अर्थव्यवस्था माना जाता है? तो हमारी ना तो कैपिटलिस्ट इकोनॉमी है, हमारी इकोनॉमी कैसी है? ना ही कैपिटलिस्ट है, ना ही सोशलिस्ट है। हमारी इकोनॉमी कैसी है बेटा? हमारी इकोनॉमी इनके बीच की है, जहाँ पर प्लानिंग भी होती है, सरकार का कंट्रोल भी होता है, प्राइवेट लोग भी होते हैं। तो ऐसी इकोनॉमी को बोलते हैं क्या? मिक्स इकोनॉमी बोलेंगे, यानी कि मिश्रित अर्थव्यवस्था कहते हैं। प्योर कमांड इकोनॉमी जो हो जाती है वो क्या हो जाएगी आपकी? प्योर कमांड जिसमें पूरी कमांड हो, यानी कि क्या हो जाएगा? कैपिटलिस्ट वाली हो जाएगी यहाँ पर। इसके अलावा ट्रेडिशनल इकोनॉमी बात करेंगे तो जैसा चल रहा है बार्टर सिस्टम वगैरह, वो ट्रेडिशनल हो जाएगा। प्योर मार्केट इकोनॉमी की बात करेंगे तो ये प्योर मार्केट इकोनॉमी हो जाएगी। ठीक है, मास्टर क्लास भी नहीं हुई, तबीयत ठीक नहीं थी बेटा मेरी, I am was suffering from fever, अभी क्लास ले रहा हूँ तो दवा खा के ले रहा हूँ। देखेंगे, आगे बढ़ते हैं।
फिर आता है कि भारत में आर्थिक नियोजन किसमें दिया गया है? संघ सूची में है, राज्य सूची में है, समवर्ती सूची में है, या फिर आपका कोई विकल्प यहाँ पर सही नहीं है। तो इसमें अगर पूछा जाए आपसे कि economic planning in India is in, तो भागीरथी में आर्थिक नियोजन जो हो जाएगा वो किसमें है? भारत में। तो आर्थिक नियोजन यानी कि किसकी बात की जा रही है यहाँ पर बेटा आपका एक इकोनॉमिक प्लानिंग की बात की जा रही है, और इकोनॉमिक प्लानिंग की बात करेंगे तो ये कॉन्करेंट लिस्ट में है, समवर्ती सूची में है, राज्य के साथ साथ में केंद्र का दोनों का ही ये समान दायित्व होता है कि वो इकोनॉमिक प्लानिंग को लेके चलें, क्योंकि स्टेट अपना अलग बजट निकालता है, आपने देखा होगा राज्य का बजट निकलता है। और इसके अलावा देखेंगे जो आपका क्या बोलते हैं, जो केंद्र होगा उसका क्या होता है, आपका अलग बजट निकलता है। तो स्टेट का अलग है, केंद्र का अलग है, दोनों का ही बजट होता है, दोनों ही इकोनॉमिक प्लानिंग करते हैं, दोनों की फाइनेंस मिनिस्टर होते हैं, वित्त मंत्री होते हैं, तो दोनों हो जाएगा, राइट है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन यहाँ से आता है कि ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना किसके नेतृत्व में बनाई गई थी? तो किसके नेतृत्व में, किसके लीडरशिप में ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना जो है वो बनाई गई थी? अपना ख्याल रखिए, काश कोई होता ख्याल रखने के लिए। चलो, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना किसके नेतृत्व में बनाई गई थी? तो नरेंद्र मोदी हो जाएंगे, doctor Manmohan Singh, B P P V Narasimha Rao या फिर अटल बिहारी वाजपेयी। इनमें से हो जाएंगे बेटा आपके ये डॉक्टर मनमोहन सिंह हो जाएंगे, इनके नेतृत्व में बनाई गई थी ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना चली थी 2007 से 2012 के बीच में। कब चली थी? 2007 से लेकर 2012 के बीच में जो योजना चलती है उस योजना को कहते हैं हम ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना। ठीक है बाबा, आगे बढ़ते हैं। अगला आता है भाई कि निम्नलिखित में से एक खुला बाजार संचालन किसका एक साधन हो जाएगा? An open market operation is an instrument of which of the following. तो निम्नलिखित में से एक खुला बाजार संचालन किसका एक साधन होगा? खुला बाजार संचालन किसका एक साधन होगा? ओपन मार्केट है भैया, ओपन मार्केट है, तो ओपन मार्केट ऑपरेशन है, मतलब आओ ओपन है पूरी मार्केट। फिर मैम को ले आइए सर। हाँ मैम तो जैसे बाहर मिलती है ना भिंडी की दुकान पे कि भाई एक किलो मैडम दे देना, आधा किलो मैडम दे देना। हाँ मिठाई की दुकान में मिलती है ना वो, भाई एक डिब्बा पैक कर देना। ऐसा है चिराग ना, तो हम आज ही ले आते हैं और एक नहीं कई सारी ले आते हैं। तो निम्नलिखित में से खुला बाजार संचालन किसका एक साधन हो जाएगा? राजस्व नीति, बजट नीति, मौद्रिक नीति, किसका होगा? तो यहाँ पे देखेंगे बेटा हो जाता है बेटा ये मॉनेटरी पॉलिसी है, ये ओपन ओपन मार्केट ऑपरेशन की बात करेंगे, इंस्ट्रूमेंट होता है किसका? मॉनेटरी पॉलिसी, उसको मौद्रिक नीतियाँ कहेंगे। तो जैसे जैसे रेपो रेट हो गया, रिवर्स रेपो रेट हो गया, सीआरआर हो गया, तो ये सब क्या हो जाएगा? ये सब आता है मॉनेटरी पॉलिसी में आता है, मौद्रिक नीतियों में आता है। नहीं, बहुत बढ़िया। लोहा सिंह भी आया है, लोहा। आगे देखते हैं अगला, If Reserve Bank of India increases the cash reserve ratio, then which of the following is a likely outcome? एक भारतीय रिजर्व बैंक नकद आरक्षित अनुपात में वृद्धि करता है तो निम्नलिखित में से कौन सा संभावित परिणाम है? कई का क्या करेंगे, पता लगा कि अच्छी ना हुई तो दूसरे से काम चलाएंगे, दूसरी अच्छी नहीं हुई तो तीसरे से काम चलाएंगे।
चलो, तो भारतीय रिजर्व बैंक नकद आरक्षित अनुपात में वृद्धि करता है, ये निम्नलिखित में से कौन सा इसमें संभावित परिणाम हो जाएगा? वाणिज्यिक बैंकों के पास उधार देने के लिए कम धन होगा, केंद्र सरकार के पास उधार देने के लिए धन कम होंगे, या केंद्र सरकार के पास उधार देने के लिए अधिक धन होगा, या फिर वाणिज्यिक बैंकों के पास उधार देने के लिए अधिक धन होगा, इनमें से क्या होगा? तो यहाँ से अगर पूछा जा रहा है कि भैया भारतीय रिजर्व बैंक अगर नकद आरक्षित अनुपात में वृद्धि करता है, यानी कि किसमें वृद्धि करेगा, सीआरआर में, कैश रिजर्व रेशियो में वृद्धि करेगा, तो क्या होगा? तो होगा क्या कि जो वाणिज्यिक बैंकें होंगे उनके पास उधार देने के लिए कम धन होगा, तो ए वाला आंसर होगा। कैसे होगा? अब जैसे बताइए, मान लीजिए क्या हो गया आपका, जैसे कि मान लीजिए अब क्या है, सपोज that मान के चलिए कि आपके घर से पैसे आए, आप सारे लोग तैयारी करते हो, दस हज़ार रुपये मान लीजिए आपके पास आते हैं घर से कि भैया इसमें खर्चा चलाना है, अब बाबू को खिलाने हैं मोमोज, तो आपका दो हज़ार रुपये चला जाता है किसमें, बाबू के मोमोज में चला जाता है। आपने कहा कुछ भी हो जाए इस बार मैं क्या करूँगा, सेविंग करके रहूँगा, और आप क्या करते हो, हज़ार रुपये अपने पास सेव कर लेते हो, यानी कि हज़ार रुपये कैश निकाल के आप अपने पास रख लेते हो कि इसको इमरजेंसी में चलाएंगे, जब आखिरी टाइम पर मैं उधार लेके मोमोज खिलाता हूँ या तो फिर मैं दाल चावल खाता हूँ तब के लिए रख लेते हो। तो बाहर आपको खर्चा करने के लिए क्या होगा, कम होगा, बाहर तो आप दे नहीं पाओगे, मोमोज वाले को दे पाओगे क्या, नहीं दे पाओगे, हमारे पास पैसे हैं ही नहीं क्योंकि तुमने बचा लिए हैं पैसे। तो ऐसे ही बैंक के पास होता है, बैंक के पास सीआरआर होता है, तो बैंक को अपना एक रिजर्व रेशियो बना के रखना पड़ता है। बाकी में क्या करता है, बाकी में क्या करना पड़ता है, काम चलाना पड़ता है उसको, उसमें वो लोन देता है, उसमें वो लोगों को कैश का ट्रांजैक्शन करता है, सब कुछ करेगा। अब सोचो आरबीआई क्या करे, उस सीआरआर को बढ़ा दे, तो बैंकों को ज़्यादा पैसा अपने पास रखना पड़ेगा रिजर्व में, तब क्या होना पड़ेगा, तो इन्होंने फिर बाद में इनको पैसा देने के लिए इनके पास पैसा कम बचेगा, ऑब्वियस बात है यहाँ पर कम बचेगा तो कम धन होगा। ठीक है, चलो केंद्र सरकार के क्या मतलब होगा इससे, केंद्र सरकार क्यों देगी पैसा आपको, केंद्र सरकार के पास केंद्र सरकार हटा दीजिए इसमें, वाणिज्यिक बैंक के पास उधार देने के लिए अधिक धन होगा, जब सीआरआर कम हो जाएगा, सीआरआर कम हो जाएगा तब उनके पास पैसे को वो ज़्यादा बाहर निकाल सकते हैं, समझे? बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला, अब बताइए इकोनॉमी के पांच सवालों में से कितने सवाल जो है करेक्ट हो गए हैं, इकोनॉमी के पांच सवालों में से कितने सवाल आपके करेक्ट हुए हैं बताइए।
क्या करना है? दो एक्स क्या हुआ था कि एक्स स्क्वायर प्लस एक्स ये एक।
तीन, ओहो, चार, पीके पाल के चार है, वेरी गुड। सोनू ठाकुर के चार है, वेरी गुड। प्रिया दुबे के चार है, वेरी गुड। और कौन है चार वाला? ब्रजेश राजपूत के भी चार है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया बच्चों। चिराग के भी चार है, ठीक है। तीन वाले भी नॉट बैड, बट चार वाले इज वेरी गुड, ठीक। अगला आते हैं, अब पॉलिटी की बात करते हैं। The pension of the high court जजेस is given from, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की जो पेंशन होगी वो पेंशन आपकी कहाँ से दी जाती है? भारत के समेकित निधि से दी जाएगी, कंसोलिडेटेड फंड से स्टेट के दी जाएगी, या फिर कंटीजेंसी फंड ऑफ इंडिया से दी जाएगी, या नन ऑफ the above, इनमें से कहाँ से दी जाएगी हाई कोर्ट के जजेस की आपको पेंशन? पेंशन कहाँ से देंगे? पेंशन कहाँ से देंगे? तो ये पेंशन हाई कोर्ट के जज हैं और इनकी पेंशन जो कैसे दी जाएगी, ये कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से दी जाएगी, क्योंकि इनकी नियुक्ति कौन करता है? इनकी नियुक्ति प्रेसिडेंट करते हैं, तो केंद्र के द्वारा इनकी नियुक्ति की जाती है। तो इनकी पेंशन कहाँ से दी जाएगी? पेंशन इनकी केंद्र से दी जाएगी। कहाँ से दी जाएगी? केंद्र से दी जाएगी। तो ये क्या होगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। समझे बालक?
ए होगा। वेरी गुड, आगे बढ़ते हैं। अच्छा अच्छा, इनके अगर ट्रांसफर की बात करेंगे, जो हाईकोर्ट के जजों का जो ट्रांसफर होता है वो ट्रांसफर कौन करेगा? इनका जो ट्रांसफर होता है, इनका जो, जो स्थानांतरण होता है वो कौन करेगा ट्रांसफर? वो गवर्नर करेंगे, प्रेसिडेंट करेंगे, प्राइम मिनिस्टर करेंगे, और कहाँ से करेंगे? चलिए फटाफट आंसर देंगे, फटाफट।
सभी को क्लियर हुआ? अच्छा, इसको कहता है एक पन ये क्वेश्चन इंग्लिश वाले बोलते हैं मोनोकेट, क्या बोलते हैं? कहता है एक पन, जिस फॉस्फोरस का एक पन वाला इसके अंदर दो पन वाइट
बढ़िया, ठीक है। क्या सवाल, आ, किस सवाल था कुछ? सैलरी भी नहीं, सैलरी नहीं देंगे, सैलरी तो उससे देंगे, सैलरी इससे जाएगी, सैलरी जो जाएगी वो इससे जाएगी, सैलरी जाएगी वो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ स्टेट्स जाएगी, क्योंकि वो स्टेट के लिए काम कर रहे हैं, वो स्टेट के लिए काम कर रहे हैं, तो स्टेट के लिए जब काम कर रहे हैं तो उनकी सैलरी जाएगी राज्य के, राज्य के कंसोलिडेटेड फंड से जाएगी। लेकिन की जो पेंशन जाएगी वो कहाँ से जाएगी? वो पेंशन जाएगी यहाँ से कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से जाएगी। ठीक, अगला सवाल, अगला आता है कि respect for the national flag and the national anthem is the, तो राष्ट्रीय ध्वज और राष्ट्रीय गान का सम्मान करना क्या है हमारे लिए? हमारे लिए वो एक प्रत्येक नागरिक का मौलिक अधिकार है, या फिर राज्य का नीति निर्देशक सिद्धांत है, या फिर हमारे पास वो क्या हो जाएगा, नागरिक का साधारण कर्तव्य होगा, या क्या हो जाएगा, फंडामेंटल ड्यूटी होगी एवरी सिटीजन की। क्या होगा यहाँ पर, हमें झंडों का क्या करना, सम्मान करना। तो जो भी हमारे राष्ट्रीय क्या हो जाएंगे, प्रतीक हो जाएंगे, उनका सम्मान करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, वो हमारी एक फंडामेंटल ड्यूटी है। आर्टिकल इक्यावन ए में आती है, पार्ट चार ए हो जाएगा फंडामेंटल ड्यूटी। वो क्या है, हमारी फंडामेंटल ड्यूटी है सिटीजन की। इक्यावन ए आर्टिकल है, पार्ट हो जाएगा चार ए, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट उन्नीस सौ छिहत्तर में ऐड किया गया था। स्वर्ण सिंह क्या थी यहाँ पर, कमेटी थी। कौन सी कमेटी थी? स्वर्ण सिंह कमेटी थी, ये भी याद करेंगे। ठीक, अगला सवाल, अगला आता है कि भारत के संविधान की दसवीं अनुसूची में क्या है? भारत के संविधान की दसवीं अनुसूची में ऐसा क्या है? दसवीं अनुसूची में दस, दस बहाने करके ले गई दिल, दस बहाने करके ले गए दिल, तो उसने क्या कर दिया, दल बदल लिया। पहले इस दल में थी, फिर उस दल में चली गई, कहाँ चली गई? ठीक है, दस बहाने करके ले गई दिल, और दस बहाने करके कहाँ चली गई, इस दल से उस दल में चली गई, तो उसको क्या बोलेंगे, दल बदल बोलेंगे। ऐसे भी याद कर सकते हो, याद करने के तरीके अपने अपने। तो उसको बोलेंगे बेटा दल बदल के आधार पर अयोग्यता से संबंधित प्रावधान, तो हो जाएगा दल बदल। तो पहले क्या होता था, ट्रांसफर जो करेगा बेटा वो सीजीआई नहीं करेगा, वो प्रेसिडेंट करते हैं सीजीआई की सलाह से, उसको बोलेंगे एंटी डिफेक्शन लॉ। तो हो जाएगा बेटा दसवीं अनुसूची। लैंग्वेजेस की बात करेंगे तो जो भाषाएं दे रखी हैं, भाषाएं किस लैंग्वेज में दे रखी हैं, किस अनुसूची में दे रखी हैं, भाषाओं को अगर बात करेंगे तो, तो भाषाएं किस सूची में हैं, आठवीं अनुसूची में है, किस में है?
वो जाएगा आपका आठवीं अनुसूची में हो जाएगा, वेरी गुड, एट में हो जाएगा। इसके अलावा तीन लिस्ट की अगर बात करेंगे, यूनियन, स्टेट और कॉन्करेंट, तो तीनों सूचियां जो दे रखी हैं, जहां पर आपका संघ सूची में सौ सब्जेक्ट दे रखे हैं, स्टेट में इकसठ दे रखे हैं और यहाँ पर बावन दे रखे हैं कॉन्करेंट में। तो यहाँ पर बताइए ये तीन सूचियाँ जो हैं वो कहाँ पे दी गई, कौन सी में? तो वो सातवीं में दी गई हैं, तो सातवां हो जाएगा यहाँ पर, वेरी गुड। इसके अलावा allocation of the seats in the council of states, राज्यों की परिषद में सीटों का जो आवंटन है वो कहाँ पे दे रखा है, कौन से शेड्यूल में दे रखा है? आखिरी वाला, राज्यों की परिषद में सीटों का जो आवंटन दे रखा है वो किसमें दिया हुआ है, ये भी बताना है। राज्यों की परिषद में सीटों का आवंटन फोर्थ शेड्यूल में, अच्छा बढ़िया। आगे देखते हैं इधर, ब्रिटिश शासन के दौरान निम्नलिखित में से किस भारत सरकार अधिनियम ने कुछ निर्वाचित प्रतिनिधित्व की अनुमति दी थी? यहां पर पूछा गया है कि in British rule which of the following government of India act allowed some elected representation. तो ब्रिटिश शासन के दौरान निम्नलिखित में से किस भारत सरकार अधिनियम ने कुछ निर्वाचित प्रतिनिधित्व की अनुमति दी थी? Government of India act 1919, government of India act 1909, government of India act 1916 and the government of India act 1947। इनमें से किसने दी थी? तो हो जाएगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1909, और जिसको बोलते हैं मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म। क्या बोलेंगे? मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म कहते हैं इसको। 1919 को मोंटेक चेम्सफोर्ड रिफॉर्म के नाम से जाना जाता है। अगला सवाल, अब आते ही निम्नलिखित में से कौन पंचायती राज स्थापित करने वाला पहला राज्य होगा? इनमें से कौन पंचायती राज स्थापित करने वाला पहला राज्य होगा? So which among the following is the is the first state to establish the Panchayati Raj. तो पंचायती राज स्थापित करने वाला पहला राज्य कौन सा हो जाएगा? राजस्थान, आंध्र प्रदेश, ए और बी दोनों, और हो जाएगा बेटा कौन सा? कोई नहीं, नन। पच्चीस सवाल हो गए, टाइम भी आपका है अभी। आज मैं आपको सुनाऊंगा एक बढ़िया सी शायरी। चलो, कौन कौन शायरी सुनने में इंटरेस्टेड है? पच्चीस सवाल में रोज आपको कौन कोई पोएम सुनाऊंगा मैं आजकल। चलो बताओ जरा, पंचायती राज स्थापित करने वाला पहला राज्य कौन सा हो जाएगा? राजस्थान, आंध्र प्रदेश, ए और बी दोनों, या फिर कोई नहीं। तो इनमें से हो जाएगा बेटा आपको ये राजस्थान हो जाएगा, इसने स्थापित करने वाला पहला राज्य हो जाएगा राजस्थान, राजस्थान हो जाएगा, राजस्थान ने किया था। अच्छा एक बात बताइए, एक सवाल यहाँ से और बनता है, यहाँ से एक सवाल और बनता है, वो सवाल क्या बनता है? वो सवाल ये बनता है कि भैया ये बताइए कि जब उन्नीस सौ बानवे में इसको संविधान में जगह दे दी गई थी, तो संविधान में जगह देने के बाद कौन सा ऐसा स्टेट, स्टेट था जिसने इसको इम्प्लीमेंट किया था? अब सवाल थोड़ा सा घूम जाएगा, अब सवाल था थोड़ा सा घूम जाएगा, ये बताओ। सबसे पहले राजस्थान ने किया था, माना मैंने, लेकिन ये बताइए कि जब उन्नीस सौ बानवे में नाइनटीन नाइन्टी टू में इसको क्या किया गया था, संविधान में जगह दी गई थी, तो उसके बाद फिर यहाँ पर बेटा कौन सा हो जाएगा आ, स्टेट जिसने सबसे पहले अपनाया था? आंध्र प्रदेश तो, आंध्र प्रदेश तो सेकंड था, Andhra Pradesh was the second, Andhra Pradesh was the second, ये तो, ये तो बात छोड़ दीजिए, आंध्र प्रदेश वाज द सेकंड। लेकिन पॉइंट ये है कि मध्य प्रदेश होगा यार, एमपी होगा। आंध्र प्रदेश तो सेकंड था यार, उसने तो तुरंत इसके बाद हुआ था, तुरंत हो गया था। उस राजस्थान के बाद तो आंध्र प्रदेश ने किया था, सेकंड स्टेट था। लेकिन उन्नीस सौ बानवे के बाद में जो मध्य प्रदेश था एमपी ने, तो तब आंसर क्या हो जाएगा आपका? एमपी हो जाएगा, मध्य प्रदेश। अरे एमपी होगा, नीलू जी का आंसर ठीक है, देखिए प्रिया जी का आंसर भी ठीक है, एमपी, तब एमपी होगा, ठीक है। अब बताइए पॉलिटी के पाँच में से कितने सवाल आपके ठीक हो रहे हैं? पॉलिटी के पाँच में से कितने सवाल हो रहे हैं? क्वेश्चन रिपीट करिए प्लीज़, सही से सुना करिए गरिमा जी, कान और नाक दोनों खोल कर रखिए। चलो इट्स पोएट्री टाइम, अब आपको पोएट्री सुनाते हैं। मैंने एक दिन आपको एक लाइन सुनाई थी ना, एक दिन, वो कौन सी थी लाइन यार, क्या नाम है उसका? आ, आजकल के बच्चे नहीं होते हैं, शाम सुबह शाम को अगर फ़ोन ना आया तेरा, तो बस ऐसे ना दो लाइन सुनाई थी, उसका पूरा है मेरे पास, तो वो मैं आपको सुना देता हूँ। अगर सुनना चाहते हैं, जितने सुनना चाहते हैं वो हाथ उठाएँ फटाक से, जल्दी से। थोड़ा बहुत क्लास के साथ मनोरंजन में ज़रूरी है, ठीक है। हाँ वो पूरी पूरी करता हूँ आज मैं, मेरे पास पड़ा होगा यहीं कहीं पे, अगर होगा तो मैं पक्का सुनाऊंगा, अगर हुआ तो। सॉरी गाइस <laughs> नहीं है मेरा, हाँ नहीं है, आज नहीं है, आज नहीं सुना पाऊंगा, मत सुनाए, दुख होता है। <laughs> दिनेश बघेल, दुख होता है। दुख क्यों होता है पता है आपको? दुख होने पीछे रीजन क्या होता है? तो दुख करने पीछे रीजन ये होता है कि भगवान ने दुख क्यों बनाया। कल मैं सोच रहा था बैठा बैठा कि भगवान ने आखिर दुख बनाया क्यों, ये जो पेन, ये जो दर्द या जो भी चीज़ें हैं बनाई क्यों? वो बनाई ताकि हम लोग अपनी क्या कर पाएँ, रक्षा कर पाएँ, हम लोग अपनी क्या कर पाएँ, सुरक्षा कर पाएँ। उसके लिए बनाया गया था दर्द, ये नोट कर लिया आप लोग, ठीक है। क्योंकि अब सपोज आपने उंगली आपने आग में डाली, अगर आपको दर्द नहीं होगा तो आप उंगली वहाँ से हटाओगे नहीं, वो जलती रहेगी उंगली और एक टाइम बाद उंगली आपकी डिस्ट्रॉय हो जाएगी। कोई कांटा आपको चुभा और वो आपको चुभने का अगर एहसास ना हो तो आप क्या करोगे? तो आप वहाँ पर उसको अपने आप, आप हटाओ नहीं, वो कांटा चुभता रहेगा, अपना घाव बना के चला जाएगा। आपको कोई चाकू चुभा रहा है, कोई मान लीजिए कुछ भी कर रहा है, अगर वो दर्द नहीं होगा तो वो चाकू पे आप हाथ रखे रहेंगे, आपका कट जाएगा। इसी तरीके से ये तीनों चीज़ें मैं क्या बता रहे हैं कि जब आपको दर्द हो तब ये समझ लो कि वहाँ से निकलने का वक्त आ गया है। This is your exit point कि अब बेटा यहाँ से निकल लो। अगर आग में आपका जो है हाथ जल रहा है तो उसका मतलब वहाँ से हाथ निकाल लो। चाकू से हाथ कटने में दर्द हो रहा है तो उसका मतलब वहाँ से हाथ उठा लो। अगर कोई चुभो रहा है सुई तो उसका मतलब वहाँ से दूर हो जाओ। इसीलिए जब भी कभी आपको कहीं पर भी दर्द की अनुभूति हो, आपको लगे कि यार यहाँ तो दर्द ही दर्द मिल रहा है, उसी समय पर अपने आप का बाहर निकलने के टिकट कटा के तुरंत वहाँ से एकदम रफू चक्कर हो जाने का, मूव ऑन कर जाने का, वहाँ से, वहाँ से निकल लो, क्योंकि वो सही टाइम होता है वहाँ से निकलने का, ठीक है, समझ रहे हो? हाँ, लेकिन अगर मतलब ये पढ़ाई में बात नहीं कर रहा हूँ, पता लगा किताब पढ़ते पढ़ते सिर में दर्द हो रहा तो छोड़ दी पढ़ाई, छोड़ दी, नहीं, वो और से जो बात कर रहा हूँ, सब में बात नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। चलो शुरू करते हैं, आगे सवाल पे देखते हैं, इतने ज्ञान बहुत है। हाँ वही मैं आ गया उसी पॉइंट पे, तुम जो बोलना चाह रहे हो। अगला सवाल आता है कि अंतःस्रावी ग्रंथियां रसायनों का स्राव करती हैं जिन्हें क्या कहा जाता है? Endocrine gland secretes the chemicals called. तो अंतःस्रावी ग्रंथियां रसायनों का स्राव करती हैं जिन्हें क्या कहा जाता है? अंतःस्रावी, ठीक है।
अंतःस्रावी ग्रंथियां जिन रसायनों का स्राव करती हैं उन्हें क्या कहा जाता है? एंजाइम, ऊर्जा, हार्मोन या इनमें से कोई नहीं। तो इनको क्या कहेंगे? इनको हम कहते हैं क्या? हार्मोन कहते हैं। These are called the hormone कहते हैं इनको, राइट। तो ये कह जाएंगे हार्मोन कह जाएंगे इनको। और दो तरह की ग्लैंड होती हैं, एक होती है आपकी एंडोक्राइन होती हैं और एक एक्सोक्राइन होती हैं। एंडोक्राइन ग्लैंड होती हैं जो ब्लड में सीधे डायरेक्टली क्या करेंगी, हार्मोन को, हार्मोन को साबित करती हैं। और जो एक्सोक्राइन होंगी वो डायरेक्टली ब्लड में ना करके आपकी बॉडी में क्या करेंगे, उसको साबित करेंगे। तो दो, दो तरह के ग्लैंड हो जाएंगे जिसको कहते हैं हार्मोन कहते हैं, ठीक है। अगला फिर आते हैं कि एक एंगस्ट्रॉम का मान कितने माइक्रोन में होता है। The value of the angstrom is how many micron? Ten to power minus four micron, ten to power minus six micron, ten to power minus ten micron या फिर ten to power minus two micron. कितने माइक्रोन होगा यहाँ पर अगर पूछा जाए आपसे कि एक एंगस्ट्रॉम के बराबर कितना होता है? अच्छा सवाल है ये, बढ़िया सवाल है, लगाइए। एक एंगस्ट्रॉम कितने माइक्रोन के बराबर होगा? देखो एक माइक्रोन होता है टेन टू पावर माइनस, एक माइक्रोन की बात करेंगे तो एक माइक्रोन इक्वल टू होता है कितना बेटा, ten to power minus six metre, ठीक है, ten to power minus six metre हो जाएगा। और एक एंगस्ट्रॉम बराबर कितना होता है? एक एंगस्ट्रॉम बराबर होता है दस के पावर माइनस दस कितना हो जाएगा मीटर। और एक अगर माइक्रोन में निकालना है उसको तो क्या करेंगे, तो आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पर इसको ऐसे लिख सकते हैं हम लोग, one angstrom equal to ten to power minus four गुणे ten to power minus six लिख सकते हैं। और टेन पावर माइनस सिक्स जगह पर हम क्या लिख सकते हैं, माइक्रोन जो है वो हम लोग लिख सकते हैं। तो उसका मतलब दस की पावर माइनस चार माइक्रोन क्या हो जाएगा यहाँ पर, राइट जवाब हो जाएगा ten to power minus four micron. A is the right answer, ठीक है, A is the right answer. Answer हो जाएगा इसका ten to power minus four micron, ये होगा इसका, ठीक है, क्लियर। आगे बढ़ते हैं। अगला आता है कि लाल रक्त कोशिकाओं का जीवन काल कितने दिन का होता है। जो रेड ब्लड सेल्स होती हैं आरबीसी, इनका जीवन काल कितने दिन का होता है, कितने दिन तक चलती हैं आरबीसी, रेड ब्लड सेल, जिसका निर्माण होता है कहाँ पर, बोन मैरो में बनती हैं, जिसको बोलेंगे अस्थि मज्जा, बोन मैरो यानी कि अस्थि मज्जा इसको कहते हैं। और इनका जीवन काल कितने दिन का होता है, साठ, एक सौ बीस, एक सौ अस्सी या फिर दो सौ चालीस। और यहाँ पे कितना हो जाएगा, एक सौ बीस दिन के आसपास इनका कार्यकाल होता है। वहीं डब्ल्यूबीसी की बात करेंगे तो डब्ल्यूबीसी जो हो जाता है वो कितना हो जाएगा, चार से पाँच दिन हो जाएगा डब्ल्यूबीसी, चार से पाँच दिन। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल आता है, हाइड्रोजन का रेडियोधर्मी समस्थानिक कौन सा है? Which is the radioactive isotope of the hydrogen? Helium, parahydrogen, deuterium या फिर ट्रिटियम। हाइड्रोजन का रेडियोधर्मी समस्थानिक यानी radioactive isotope of the hydrogen कौन सा होगा? Radioactive isotope of the hydrogen इनमें से कौन सा होगा? हाइड्रोजन का रेडियोधर्मी समस्थानिक कौन सा है? हीलियम, पैराहाइड्रोजन, ड्यूटेरियम या फिर ट्रिटियम।
प्रयागराज की धरती से प्रणाम, मेरा भी प्रयागराज, प्रयागराज को साक्षात प्रणाम, हर हर शंभू। अब वो कब है, क्या नाम है, कुंभ मेला कब लग रहा है यार प्रयागराज में, बताओ जरा, कुंभ मेला कब लग रहा है? हाइड्रोजन का रेडियोधर्मी समस्थानिक कौन सा हो जाएगा? तो आंसर हो जाएगा इसका ट्रीटियम हो जाएगा, ट्रीटियम यानी कि D is the right answer. Tritium, tritium कहते हैं भैया इसको, प्रोटियम, ड्यूटेरियम, ट्रीटियम होते हैं, तो ट्रीटियम यहाँ पे क्या हो जाएगा इसका रेडियोधर्मी समस्थानिक हो जाता है। ठीक है बाबू, आगे बढ़ते हैं। अगला, डैक्टिलोग्राफी किसका अध्ययन हो जाएगा? डैक्टिलोग्राफी एक होता है, किसका अध्ययन हो जाएगा? फोरेंसिक का, या कार्बन काल निर्धारण का, या फिर हस्तलिपि का, या फिर अंगुली के निशान का, किसको बोलेंगे? डैक्टिलोग्राफी। डैक्टिलोग्राफी किसको कहते हैं? तो जो क्या होते हैं आपका एक जनवरी से है, वेरी गुड, तो आंसर हो जाएगा आपका क्या, फिंगरप्रिंट, अंगुली के निशान। एक जनवरी से कुंभ का मेला लग रहा है, इस बार कुंभ में मैं तो जाऊंगा, तो जो मेरे साथ चलना चाहे चले। पाँच छः चार तीन चार जहाँ पाँच छः दिन तो नहीं रुक पाऊंगा, दो तीन दिन रुकेंगे वहीं आराम से, कुटिया उटिया में रहेंगे, ठीक है, पूरा भगवा धारण करके, ठीक, तो हो जाएगा आपका फोर हो गया, राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, अब साइंस के पांच सवालों में कितने सवाल ठीक हो रहे हैं ये बताइए। साइंस के पांच सवालों में कितने क्वेश्चन ठीक हो रहे हैं? एक जनवरी से, चलो मुलाकात करेंगे आप लोगों से इस बार कुंभ में।
बी डॉट बी डॉट नहीं हो सकता है, यानी बी अगर इसका फैक्टर है ना, बी अगर इसको लेता हूँ मेरा भाग
पाँच में तीन, पाँच में चार, संजना के चार हैं, वेरी गुड, चिराग के चार हैं, very good, target Tina, target Tina, very good, ठीक है। रोमी सिंह पक्का आएंगे दोस्त, पक्का आएंगे। सुमन राणा चार, पल्लवी श्रीवास्तव चार, ओके ठीक है, अनुपमा पांडे चार, ठीक है, बढ़िया। अब आते थोड़ा सा करंट अफेयर्स की तरफ कि भैया which of the following country celebrated गए सॉरी गई यात्रा फेस्टिवल। तो गई यात्रा उत्सव होता है वो किस कंट्री के द्वारा मनाया गया है, जरा बताइए। तो गई यात्रा जो फेस्टिवल है, गई यात्रा उत्सव हो जाएगा, वो किस कंट्री के द्वारा मनाया जाता है, ठीक है।
कितना आ जाएगा, आठ में से चार गया चार, आठ में से चार गया चार, और ये आ जाएगा।
Which of the following country celebrated Gai Jatra festival, किस देश में गई जत्रा उत्सव मनाया जाता है? भूटान, नेपाल, श्रीलंका और द मालदीव। किस देश में गई जत्रा उत्सव मनाया जाता है? भूटान, नेपाल, श्रीलंका और द मालदीव। इसमें क्या हो जाएगा आपका यहाँ से, तो उसको बोलेंगे क्या हो जाएगा बेटा आपका, नेपाल हो जाएगा, राइट। सो नेपाल क्या होगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा नेपाल। उसमें गई जत्रा उत्सव जो है मनाया जाता है, ठीक है बात। चलिए, तो इसमें गई जत्रा का मतलब हो जाएगा, गई मतलब गाय, गैया, और यात्रा मतलब क्या हो जाएगा, जात, यात्रा मतलब यात्रा यानी कि जुलूस। तो गायों का जुलूस निकालते हैं, गाय वगैरह होती है वहाँ पर, तो गायों का जुलूस इसको कहते हैं, गाई यात्रा कहते हैं। तो ये नेपाल में मनाया जाता है, नेपाल एक <coughs> हिंदू कंट्री हो जाएगी। अगला सवाल देखते हैं यहाँ पर, क्वेश्चन आता है कि सितंबर 2023 में नवीनतम एफ I D E ranking में निम्नलिखित में से कौन सा खिलाड़ी भारत के शीर्ष शतरंज खिलाड़ी के रूप में स्थान पर आया है कि मतलब जो शतरंज में सबसे पहले नंबर पर आ जाएंगे एफ I D E ranking के अनुसार, तो उनका नाम यहाँ पर क्या हो जाएगा? एफ I D का मतलब हो जाएगा, क्या हो जाएगा एफ I D मतलब? एफ I D हो जाएगा आपका international chess federation. International chess federation के द्वारा पहले नंबर पर कौन से खिलाड़ी हैं? ठीक है, चलो तो आंसर हो जाएगा बेटा आपका यहाँ से हो जाएंगे डी गुकेश हो जाएंगे, राइट, डी गुकेश हो जाएंगे। मेरी क्लास चलती है नोएडा से, नोएडा सेक्टर तीन से चलती है मेरी क्लास। बताइए क्या हुआ। अगला क्वेश्चन फिर आते हैं कि शिक्षा मंत्रालय किससे साक्षरता सप्ताह मना रहा है? तो ministry of the education observes literacy week from. शिक्षा मंत्रालय किस तारीख से साक्षरता सप्ताह मना रहा है? फर्स्ट टू एट सितंबर, एक से आठ सितंबर, या फिर फर्स्ट टू सात सितंबर, एक से सात सितंबर, या फिर एक से छः सितंबर, या फिर एक से पाँच सितंबर। इनमें से शिक्षा मंत्रालय कब से साक्षरता जो है सप्ताह जो है वो मना रहा है? ठीक है, ये बताना है। तो ये मना रहा है कब आपका? एक से आठ सितंबर, इसने मनाया है एक से आठ सितंबर तक साक्षरता का सप्ताह, इसको बोलेंगे साक्षरता वीक बोलते हैं। ठीक है, बात आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आता है कि doctor BJ Patel memorial award 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? तो बीजे पटेल मेमोरियल अवार्ड जो है ये किसको दिया गया है? ये कौस्तव मुखर्जी को दिया गया है, या फिर आपका अर्नब दत्ता को दिया गया है, या फिर सत्यजीत, सत्यजीत मजुमदार को दिया गया है, या फिर आपसे पूछा जहाँ से ये, ये सप्तऋषि मजुमदार या सत्यजीत मजुमदार, किसको दिया गया यहाँ पर ये अवार्ड? अगर इसकी अगर बात करेंगे तो अवार्ड की अगर बात करते हैं तो किसको हो जाएगा ये? ये जाएगा बेटा किसको? सत्यजीत मजुमदार को जाएगा। तो सी क्या होगा इसका राइट आंसर हो जाएगा, सत्यजीत मजुमदार। ठीक है भाई, आगे बढ़ते हैं। अगला आता है कि राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किस शहर में सकारात्मक परिवर्तन का वर्ष लॉन्च किया है? तो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू हमारी जो द्वितीय महिला राष्ट्रपति हो जाएंगी और पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति हो जाएंगी, और इन्होंने क्या किया है, एक सकारात्मक परिवर्तन का वर्ष लॉन्च किया है। और ये किस जगह पे लॉन्च किया है उन्होंने? रायपुर में, बेंगलोर में, जयपुर में, या फिर लखनऊ में, किस जगह पर इन्होंने किया है इसको लॉन्च किया है, ये बताना आप लोगों को। तो लॉन्चिंग अगर बात करेंगे तो कहाँ पे हो जाएगा ये? लॉन्चिंग किस जगह पे की है? रायपुर, वेरी गुड, रायपुर से की है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, सारे चीते हो रखे हैं बच्चे। अगला सवाल, बांध सुरक्षा पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन निम्नलिखित में से किस स्थान पर आयोजित किया गया है? एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस की गई है किस पे? On the dam safety held at the which of the following place? Jaipur, Jodhpur, Udaipur या फिर अजमेर। जयपुर, जोधपुर, उदयपुर या फिर अजमेर, इनमें से किस जगह पर किया गया है? इसका नाम है क्या? बांध सुरक्षा पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन, यह किस जगह पर किया गया है? चलो भाई बताइए। जो उपराष्ट्रपति जी हमारे हैं जगदीप धनखड़ जी, उन्होंने क्या किया इसका यहाँ पर उद्घाटन किया है, उन्होंने उद्घाटन किया है आपका।
तो हो जाएगा यहाँ से क्या बेटा, जोधपुर या जयपुर? आंसर हो जाएगा बेटा जयपुर हो जाएगा। जयपुर को किस नाम से जानते हैं? इसको हम लोग पिंक सिटी कहते हैं। Pink city, pink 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 pink. अच्छा पिंक से याद आया मुझे, कितने तरीके के पिंक होते हैं यार, हम तो एक ही पिंक समझते थे आजकल। कुछ साल पहले, तीन चार साल पहले मुझे पता चला कि बहुत तरीके के पिंक होते हैं भाई। बेबी पिंक होता है, और एक मैच्योर पिंक होता है, न्यूड पिंक होता है, पीच पिंक होता है, और मतलब बहुत सारे पिंक होते हैं यार, मतलब कुछ तो नाम भूल गया मैं, कुछ ग्यारह बारह तेरह कुछ पिंक थे। ठीक, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, सितंबर 2023 में भारत और अमेरिका की अगर बात करेंगे, हाँ बबल पिंक होता है, बेबी पिंक होता है, ठीक है, बहुत सारे पिंक होते हैं यार। सितंबर 2023 में भारत और अमेरिका संयुक्त सैन्य अभ्यास के किस संस्करण में भाग लेंगे? तो 2023 में भारत और अमेरिका संयुक्त सैन्य अभ्यास में किसके संस्करण में भाग लेंगे यहाँ पर? तो यहाँ पर हो जाएगा बेटा 21, 19, 20 या फिर यहाँ पर हो जाएगा 22। 21, 19, 20 या फिर 22, कौन सा संस्करण में भाग लेंगे ये, ये बताना है। चलो भाई बताइए फटाक फटाक से। युद्धाभ्यास 2023, युद्धाभ्यास 2023, तो युद्धाभ्यास 2023 का ये 19वां संस्करण है। युद्धाभ्यास 2023 उन्नीसवें संस्करण में लोग भाग ले रहे हैं। ठीक है, अगला सवाल, प्रधानमंत्री निम्नलिखित में से किस स्थान पर अंतर्राष्ट्रीय वकील सम्मेलन 2023 का उद्घाटन करेंगे? अंतर्राष्ट्रीय वकील सम्मेलन का उद्घाटन करेंगे इनमें से किस जगह पर? मुंबई, नई दिल्ली, पुणे या फिर लखनऊ? इनमें से किस जगह पर क्या करेंगे? ये अंतर्राष्ट्रीय वकील सम्मेलन 2023 का उद्घाटन करेंगे। अब यहां से देखिए क्या हो जाएगा, यहां से हो जाएगा मुंबई, नई दिल्ली, पुणे या फिर लखनऊ। तो राइट आंसर होगा यहाँ से बेटा कौन सा? ये हो जाएगा न्यू दिल्ली में करेंगे अंतर्राष्ट्रीय वकील सम्मेलन। ठीक है, वकील, वेरी गुड। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चलो देखो, वकील बनना बहुत अच्छी बात है, लेकिन वकील अच्छा बनिए, वकील बनिए तो अच्छा बनिए। मतलब वकील बन के ये नहीं कि आपने डिग्री ले ली उसके बाद भी बैठ गए टाइपराइटर खोल के वहाँ पे काम कर रहे हो, नहीं। उसके बाद पीसीएस वगैरह की तैयारी करिए, अच्छे से लगिए, मेहनत करिए, थोड़ा सा अच्छी पोस्ट पे जाइए, तो स्ट्रगल वहाँ पे भी है। लोग बोलते हैं लॉ कर लेंगे, लॉ करने के बाद वकील बन जाएंगे। वो जमाना चला गया जब वकील बहुत कम हुआ करते थे। बहुत वकील हैं, सही बता रहा हूँ। आप जाइए एक बार कचहरी में जाके देखिए एक बार, इतना वकील देखेगा आपको वहाँ पर, इतना वकील देखेगा, इतना वकील देखेगा कि बात आप कन्फ्यूज आ जाएंगे, किसके पास जाएँ, कहाँ जाएँ। बहुत वकील होता है। ठीक है, आप जाइए कभी कानपुर में जाइए या फिर इधर आपका फर्रुखाबाद साइड में जाइए, और इधर आपका बहुत सारे मैं जगह गया हूँ, तो वहाँ पर जाएंगे तो आपको पता लगेगा बहुत वकील है। ठीक है, बढ़िया। अगला, और असली मसाले खाने वाले आपको वहीं मिलेंगे। ऐसा है ये काम हो नहीं पाएगा, <laughs> सही बता रहे हैं, आपको एफिडेविट लगाना पड़ेगा। तो हम क्या कह रहे थे, एफिडेविट जो है सौ रुपये वाला जो है साइन कर लीजिए, और सौ रुपये का एफिडेविट लगेगा और काम हो जाएगा। अरे हम हैं, चिंता मत करिए।
आगे बढ़ते हैं। गोनाड जो हाल ही में खबरों में थी किसकी प्रजाति हो जाएगी? Gurnard which was recently in the news is the species of, ठीक है बताओ आप। इनमें से अगर देखा जाए तो गनार्ड जो हाल ही में खबरों में था किसकी प्रजाति है? और पान खा के जैसे हटेंगे वहाँ से वैसे पनवाड़ी क्या करेगा, पनवाड़ी क्या करेगा, आवाज़ मारेगा, भैया पैसे तो दे दो। अब पता क्या कहेंगे, खाते में लिख लेना, खाते में लिख लेना। तो गनार जो हाल ही में खबरों में थी किसकी प्रजाति हो जाएगी? तो आंसर हो जाएगा इसका बेटा ये फिश यानी कि मछली की प्रजाति है जो कि हाल ही में खबरों में थी। गनार की बात करेंगे तो, तो उसको बोलेंगे बेटा क्या खा, मतलब ये मछली की प्रजाति है, ठीक है। गनार छिपकली नहीं है, मछली है, मछली प्रजाति हो जाएगी गनार, ठीक है। जो हाल ही में कहाँ खबरों में थी वो किस जगह पे पाई गई है ये भी बताइए। चलिए भाई, तो बंगाल में एक बंदरगाह पड़ता है जिसका नाम है दीघा बंदरगाह। तो बंगाल में एक बंदरगाह पड़ता है जिसका नाम हो जाएगा दीघा बंदरगाह, दीघा बंदरगाह कहेंगे इसको। और दीघा बंदरगाह जो है यहाँ पे पड़ेगा कौन सा आपका, इस जगह पे मछली पाई गई जिसको बोलेंगे फिश, ठीक है। क्लियर है चीज़, इसका नाम हो जाएगा गेनाड हो जाएगा, ठीक है, बढ़िया। फिर आता है कि अगस्त 2023 में भारत का माल जो है निर्यात कम हो गया है, कितने कितने से? जो माल निर्यात की बात करेंगे यानी कि यहाँ पे एक्सपोर्ट की बात करते हैं तो एक्सपोर्ट थोड़ा सा कम हो गया है। एक्सपोर्ट कम होना थोड़ा सा हमारे लिए घाटा होता है क्योंकि हम अगर बाहर चीज़ें बेचेंगे नहीं तो हमारे पास पैसा कब आएगा। बेल से थोड़ी छोटी है, एग्जैक्टली छोटी है आपकी गेनाड मछली, ठीक है, बताइए। तो यहाँ से अगर पूछा जाए कि भैया एक्सपोर्ट कितना कम हो गया भारत का अगस्त 2023 में, तो कितने परसेंट से कम हो गया है? चलो भाई, एक्सपोर्ट कम होना अच्छी बात नहीं है। हमारा एक्सपोर्ट जो कम हुआ है सिक्स दशमलव आठ छः परसेंट से क्या हुआ, कम हुआ है अगस्त 2023 में, ठीक है। खाते में लिख लेना। यूएनएचसीआर का क्या तात्पर्य हो जाएगा? What is the UNHCR stand for? UNHCR का क्या तात्पर्य हो जाएगा? तो UNHCR is the is the क्या तात्पर्य हो जाएगा? United Nations the human capital research, United Nations humanity committee for the refugee, United Nations high commission for the refugee, या United Nations humanity commission for the refugee, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो यूएनएचसीआर का मतलब क्या हो जाएगा? यूएनएचसीआर का मतलब, अच्छा करंट के दस सवाल हो गए ना, दस सवाल में करंट के कितने सही हैं जरा बताएँ। दस सवाल में करंट के कितने क्वेश्चन ठीक हो जाएंगे? मासूम बच्चा भी आया हुआ है, बढ़िया। चलो दस में से कितने करेक्ट हैं करंट अफेयर्स में? करंट अफेयर्स में कितने करेक्ट हैं दस में से? पल्लवी के साथ है, वेरी गुड। और कौन है? चिराग के आठ हो जाएंगे, पीके के पाँच हो जाएंगे, अभिनव के आ, नहीं बताया इन्होंने, कोई दिक्कत नहीं है। अरविंद के छः हो जाएंगे, ठीक है। इसमें थोड़ी मेहनत करी करंट अफेयर्स में, थोड़ा पढ़िए इसको। संजना के आठ हैं और मुकेश के दो हैं और ब्रजेश राजपूत के कितने हैं? सात हैं। वेरी गुड ब्रजेश। आगे बढ़ते हैं, अब आते हैं स्टेटिक के ऊपर। What does the UNHCR stand for? UNHCR का मतलब क्या हो जाएगा? United Nations United Nations high commissioner for refugees, शरणार्थियों के लिए संयुक्त राष्ट्र के उच्चायुक्त जो हो जाएंगे यूएनएचसीआर, यानी कि सी क्या होगा इसका राइट आंसर हो जाएगा, C is the right answer, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट आता है कि Indian school of the mines कहाँ स्थित है? What is the Indian school of the mines? Orissa, Jharkhand, Bihar या फिर पश्चिम बंगाल?
आईएसएम धनबाद बोलते हैं ना जिसको, Indian school of mines, ISM Dhanbad बोलते हैं। तो मुझे I S Dhanbad, I S, ISM Dhanbad में मुझे मिल रहा था कॉलेज, उस समय 2011 में, ठीक है। पर वहाँ पे माइनिंग मिल रही थी, मैं गया नहीं। जियो थर्मल एनर्जी मिल रही थी मुझे, पर मैं गया नहीं वहाँ पे। तो झारखंड हो जाएगा, झारखंड। तो यहाँ पे मुझे मिला, मिला था, मुझे जियो थर्मल एनर्जी मिल रही थी और पेट्रोलियम मिल रहा था मुझे, दो ऑप्शन मिल रहे थे यहाँ पर, झारखंड। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किस स्थान को केप कैमोरिन के नाम से भी जाना जाता है? तो इनमें से किसको केप कैमोरिन के नाम से जानते हैं? कोंकण तट को, खजुराहो को, या फिर आप खंबात की खाड़ी को, या फिर यहाँ से बोलेंगे बेटा कन्याकुमारी को। इनमें से अगर पूछा जाए किस स्थान को केप कैमोरिन के नाम से जानते हैं,
एम की जगह
ठीक है, बताएं। अब यहाँ से क्या हो जाएगा बेटा आपका यहाँ पर कन्याकुमारी, डी क्या हो जाएगा राइट आंसर है, कन्याकुमारी हो जाएगा, राइट है, कन्याकुमारी, वेरी गुड। अगला सवाल, शंभू महाराज निम्नलिखित में से किस नृत्य शैली से जुड़े एक प्रसिद्ध व्यक्तित्व थे? Shambhu Maharaj was a renowned personality associated with which of the following dance forms? Shambhu Maharaj निम्नलिखित में से किस नृत्य शैली से जुड़े एक प्रसिद्ध व्यक्तित्व थे? कथकली, ओडिसी, मणिपुरी या फिर कथक।
थ्री पॉइंट ज़ीरो वन हो जाएगा, थ्री पॉइंट ज़ीरो वन हो जाएगा, थ्री पॉइंट
इनमें से किस नृत्य शैली से जुड़े एक प्रसिद्ध व्यक्तित्व पर्सनालिटी हुआ करते थे? Shambhu Maharaj. Shambhu Maharaj related to the Kathak, क्या हो जाएगा? कथक हो जाएगा, ठीक है भैया। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल क्वेश्चन आता है कि the national game of the Bhutan is, Bhutan का राष्ट्रीय खेल क्या हो जाएगा? बास्केटबॉल है, बैडमिंटन है, फुटबॉल है या फिर तीरंदाजी है। इनमें से किसका हो जाएगा राष्ट्रीय खेल कौन सा? आपका भूटान का। तो भूटान में क्या चलाते हैं? तीरंदाजी। वहां का क्या है आपका? तीरंदाजी, आर्चरी है, तीरंदाजी यानी कि आर्चरी, आर्चरी हो जाएगा, ठीक है। हमारा क्या है? हमारा क्रिकेट है, क्रिकेट है, राइट। हमारा क्या हो जाएगा? क्रिकेट हो जाएगा। और इसके साथ में जैसे कि आपको याद रखना है, जैसे कि याद रखना है कि हम्म, ठीक है, कनाडा वगैरह क्या हो जाएगा? कान में लगा ठंडा, ठीक है, ठीक। तो हॉकी हो जाएगा हमारा किसका? इंडिया पाकिस्तान का हो जाएगा। अच्छा, बांग्लादेश का कौन सा हो जाएगा बताइए? हॉकी हमारा है, पाकिस्तान का भी है, आर्चरी का भूटान हो जाएगा। बांग्लादेश का कौन सा हो जाएगा? Sports, national sports, Bangladesh. Bangladesh का कौन सा है? कबड्डी है। अरे कबड्डी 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 कबड्डी, ठीक है। अगला सवाल, in which continent is the Atacama desert located? तो अटाकामा मरुस्थल किस महाद्वीप में स्थित होगा? ठीक है, नेपाल का वॉलीबॉल है, वेरी गुड। तो यहाँ से देखेंगे अटाकामा मरुस्थल किस महाद्वीप में स्थित होगा? एशिया, एशिया, यूरोप, अफ्रीका और दक्षिण अमेरिका। ठीक है, तो अटाकामा मरुस्थल किस महाद्वीप में स्थित है?
एशिया, यूरोप, अफ्रीका और द साउथ अमेरिका। तो अटाकामा मरुस्थल किस महाद्वीप में स्थित हो जाएगा? अटाकामा डेजर्ट की बात करेंगे तो पड़ेगा कहाँ पर? साउथ अमेरिका, यानी कि दक्षिण अमेरिका में पड़ेगा अटाकामा डेजर्ट, यानी कि अटाकामा मरुस्थल, ठीक है, दक्षिण अमेरिका। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट, दक्षिणतम ज्योतिर्लिंग मंदिर किस भारतीय राज्य में स्थित हो जाएगा? The southern most Jyotirlinga temple is located in which Indian state? तो दक्षिणतम ज्योतिर्लिंग मंदिर किस भारतीय राज्य में स्थित होगा? आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु या फिर केरला? इनमें से किस जगह पर स्थित होगा दक्षिणतम ज्योतिर्लिंग? किस भारतीय राज्य में स्थित होगा? आंध्र प्रदेश, केरला, कर्नाटक, तमिलनाडु में से हो जाएगा ये तमिलनाडु में है। किस जगह पर है? तमिलनाडु में है सबसे दक्षिण का ज्योतिर्लिंग Tamil Nadu. C is the right answer. ठीक है, अगला सवाल देखते हैं। अगला आता है कि राष्ट्रीय युवा महोत्सव निम्नलिखित में से किस व्यक्तित्व की जयंती पर मनाया जाता है? National youth festival is celebrated on the birth anniversary of the which of the following personalities. राष्ट्रीय युवा महोत्सव भगत सिंह, मिल्खा सिंह, स्वामी विवेकानंद या फिर चंद्रशेखर। तो इनमें से बनाएंगे किसके नाम पर मनाते हैं बेटा आपको? ये हो जाएंगे स्वामी विवेकानंद मनाते हैं। किस तारीख को मनाया जाता है राष्ट्रीय युवा महोत्सव, जरा बताइए, तारीख बताइए। और ये जो रामकृष्ण मिशन के संस्थापक भी कहे जाते हैं स्वामी विवेकानंद, रामकृष्ण मिशन के संस्थापक भी कहे जाते हैं स्वामी विवेकानंद। और किस तारीख को मनाया जाता है राष्ट्रीय युवा महोत्सव? 12 जनवरी को मनाया जाता है। वेरी गुड। तो 12 जनवरी को मनाते हैं हम क्या? यूथ डे जो है मनाते हैं, समझे बालक? आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आता है कि इनमें से किस व्यक्तित्व को भारतीय फिल्म उद्योग के पिता के रूप में जाना जाता है? तो भारतीय फिल्म उद्योग के पिता के रूप में किसे जानते हैं ये बताना है। भारतीय फिल्म उद्योग के पिता के रूप में किसे जाना जाता है ये आपको क्या करना है, बताना है। चलिए, तो हो जाएंगे आपके कौन से बेटा? आपके दादा साहब फाल्के। और दादा साहब फाल्के अवार्ड भी दिया जाता है। अभी रिसेंटली जो दादा साहब फाल्के अवार्ड दिया गया है वो दादा साहब फाल्के अवार्ड किसको दिया गया है? किस किस अभिनेत्री या अभिनेता को दादा साहब फाल्के अवार्ड दिया गया ये बताना है। पहला तो देविका रानी जी को मिला था, बिल्कुल सही बोल रही हैं काजल यादव जी। काजल कहाँ से लाती हो ये सवाल काजल? तो बताइए काजल, आपने तो बता दिया पहला किसको दिया गया है, पर काजल सवाल ये है कि ये अभी रिसेंटली किसको दिया गया है? तो वहीदा रहमान जी हो जाएंगी वो, वहीदा रहमान। तो वहीदा रहमान साहब को दिया गया, वहीदा रहमान जी को दिया गया। वहीदा रहमान हो गई, आशा पारेख हो गई, मधुबाला हो गई, और ये सब एक्ट्रेस हैं, बहुत सुंदर एक्ट्रेस हुआ करती थी उस समय की। तो इस बार हो जाएंगी वहीदा रहमान जी हो जाएंगे। बहुत अच्छे अच्छे उन्होंने कलाकारी की है, वहीदा वहीदा रहमान जी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, वहीदा रहमान साहब, ठीक है, आगे बढ़ेंगे। कौन है वहीदा रहमान? गूगल कर लीजिएगा, बहुत अच्छी अदाकारा है वहीदा रहमान, याद रखेंगे। 2022 को आशा पारेख जी को दिया गया था, ठीक है। सारी एक्ट्रेस नहीं जो यहाँ तक काजल लगाती थी पहले, यहाँ तक ऐसे करके, ठीक है। अगला सवाल, निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश राज्य का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान हो जाएगा? उत्तर प्रदेश का, उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा हो जाएगा? क्यों देते हैं? सम्मान के लिए देते हैं भैया, सम्मान के लिए दिया जाता है, ठीक है। चलो, तो निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश राज्य का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान हो जाएगा? Bakhira wild life sanctuary, Mahavir Swami wild life sanctuary, आपका किशनपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी या फिर दुधवा नेशनल पार्क, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान। तो which of the following is the largest national park of the Uttar Pradesh? Uttar Pradesh का जो हो जाएगा वो कौन सा होगा बेटा यहाँ पर? ये हो जाएगा आपका दुधवा राष्ट्रीय उद्यान। तो आप लोगों को बताना है कि आपके स्टैटिक जीके में 10 में से कितने सवाल ठीक हुए हैं। हम रोज करते हैं कितने सवाल, हिस्ट्री के 10 सवाल करते हैं जो कि पीटी में आते हैं, पॉलिटी के 5 करते हैं 5 ही आते हैं, इकोनॉमी के 5 करते हैं 5 ही आते हैं, साइंस के 5 करते हैं 5 ही आते हैं, ज्योग्राफी के 5 करते हैं। तो हम ऐसे करके सवाल करते हैं। करंट अफेयर्स के 10 सवाल करते हैं और स्टैटिक जीके के 10 सवाल करते हैं। रोज़ मिला के आपके कितने सवाल हो जाते हैं? 50, बिल्कुल पीटी के पैटर्न पर आधारित। ठीक है, इसलिए सेशन आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। सारे बच्चे क्लास में आ जाया करो दोपहर में 12 बजे, मंडे टू फ्राइडे, बिना किसी विलंब, बिना किसी देरी के। तो 10 में से 9, 10 में से 8, 10 में से 8, 9, 9 वाले वेरी गुड, और सबके ठीक हो रहे हैं बढ़िया। 9 8 9 8 9 8 9 8 ठीक हो रहे हैं, याद रखना ये चीज़, ठीक है, समझ रहे हो? चलो तो मिला जाए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, धन्यवाद प्रिया दुबे जी आपका क्लास में आने के लिए। ठीक, चलो जाते जाते कुछ सुना दें यार तुम लोगों को यार, ऐसे थोड़ी ना, ऐसे कैसे छोड़ दे तुमको। <laughs> कुछ तो सुना के भेजेंगे, जिसको सुनना है वो रुक जाए, जिसको जाना है वो जा सकता है। सुनना है? चलिए चलिए फिर ख़त्म करते हैं इसको। नेक्स्ट क्लास आपकी चलेगी कितने बजे? आपकी शाम को 5 बजे चलेगी, आ, 5 बजे शाम को क्लास, ठीक है। रुके हो सुनने के लिए, रहने दो, अब बाद में सुनाएंगे कभी, ठीक है। तो मिलते हैं हम लोग। हाँ, अब प्यार मोहब्बत धोखा अभी पढ़ लो। चलो फिर इसके अलावा टेलीग्राम ग्रुप आपका रहेगा, वो है at the rate Amit sir testbook के नाम से है। यहाँ पे आपको क्लास के पीडीएफ और लिंक आपको मिल जाएंगी, जिसको ज्वाइन कर लीजिएगा। इस कोड को क्या कर सकते हैं आप, स्कैन भी कर सकते हैं यहाँ पर ज्वाइन करने के लिए। बाकी आप टेलीग्राम ग्रुप पे जाइएगा, कहाँ से आप लोग जा सकते हैं बेटा, हमारे यहाँ से चैनल के लिंक से इसको क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आइए, यहाँ पर आने के बाद इसके नीचे आइए, नीचे आने के बाद इसको लाइक करिए, इधर आइए, सेशन को लाइक कर दीजिए, सेशन अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करिए चैनल को। नीचे आएंगे तो यहाँ पे आप लोगों को मिलेगा टेलीग्राम ग्रुप, इससे पहुँच जाएंगे टेलीग्राम के ग्रुप पर। जो लिखा हुआ ऐसे टाइप करेंगे तब भी आपको ग्रुप यहाँ पर मिल जाएगा। इसके साथ में यहाँ से पहुँच जाएंगे सीधे हमारे बैच पर, जो कि पेड बैच का क्या है, लिंक है, ठीक है। तो इसी के साथ मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट सेशन में। तब तक के लिए यार जय हिंद, जय Bharat, good bye, tata, take care, bye bye.